नमस्का कमोर्टी मार्केट में हमने काफी बड़ा उतार चड़ा वाते वह दिखा खास के सोनी चांदी की बात करें तो जी दंग से लॉगडाउन ओपन होने की बाते चल रही है उसके बाद हमने एक प्रॉफिट बोकिंग आते वह दिखा नोड़ाउट मेडिकल्स पे भी का प्रॉफिट बोकिंग तो चांदी की बात करें तो चांदी में काफी बड़ा रैली आते वे देख चुके थे जिस दंग से हमने सोनी में देखा 45,800 का ओपन होने के बाद प्राइज़ 47,300 का लेवल छोते में दिखाई दिया तो एक प्रॉफिट बोकिंग ड्यू थी वह मा करें तो चांदी में हमने सर्प्राइज देट परशन की गिरावट आते वी देखी है अभी थोड़ा दबाव दिखा रहा है जो 41,500 से 42,000 तक का भी लेवल दिखा सकते हैं तो लास्ट हपते में हमने करीबन 30% की गिरावट देखी हमने अल्मोंस 2000 से प्राइज को 1380 का अगर हम डेटा पॉइंट की अगर बात करें तो आज कोई मेजर डेटा पाइंट नहीं रहना है बट ओर व्मी जताई जारी है जो मेंगर फेक्षिंग नंबर से वो अल्रडी मार्केट डिस्काउन करके चल रहे हैं और डेटा पॉइंट हो सकता है यह अपते भी जो आएंगे वो थोड़े बहुत खराब रहने की उमीद है खास करके ट्रेट बैलेंस की बात करें तो आज बॉर्डिंग में चाइना से डेटा आया है जो माइनस जिरो पॉइंट वन वन ट्रिलियन डॉलर आना था जिसके चलते माइनस जिरो पॉइंट वन ट्रिलियन तो वैसे ही डेटा खराब रहे हैं मैनुफेक्शिंग और शर्वीज पीम आपरे हमें थर्जडी आने हैं चाइना से बुद्वार को लिडिंग इंडिकेटर के डेटा आएंगे वह भी खराब रहने की उमीद है यूएर साइट से हम देख सकते हैं कि मैनुफेक्शिंग पीयम आई सर्वीज पीयम आई होम सेल्स साथ में बिजनस क्लाइमेट बिजनस सेंटिमेंट के डेटा आने हैं पूरे हफ़ते में इंट्रेशनल मार्केट की बात करें तो गोल्ड में थोड़ा बहुत गिरावट है सत्रा सो डॉलर के नीचे प्राइज टेट करें बट सस्टेनिमल नहीं लगते हैं कि सत्रा सो काफी बाटर रेश्र पहले भी हमने देख चुका है अगर यह अपते में सत्रा के नीचे अग 30 डॉलर के नीचे खराब है जो 25 डॉलर तक का लेवल दिखा सकता है नेचल गेस में उचाल लाने की कोशिस होगी बट अभी भी ट्रेंट वीग रहनी की उमीद है वीक्स इंडेक्स में वापस बड़ोतरी होना चालू हुई है 35-35 की करीब का सिंडेक्स है जिसके चलते आज लॉक्डाउन से उपन होगा जिसका कई ना कई पॉजिटिव सेंटिमेंट हम मार्केट्स पर आते वे देख पाएंगे आज के ट्रेट साट अब यह बात करें तो सोनी चांदी में मौर्णिंग ओवर्स में थोड़ी बात गिरावाट देखने मिल सकती है 45,500, 45,200 के ब पॉज़ाला मिले उसमें बेच के चल रहा है अगर इंट्रेशन की बात करें तो तो करीवन हमें लगता है कि प्राइजस में अगर 1550 तक भी जंप आए तो बेच के चलिए 1350 तक का ओर और टागेट देखने मिल जाएगा वहीं नैच्टर गैस में 132 तक के जंप हम बेच के चलिए धियार में अगर नैच्टर गैस 135 का लेवल क्रॉस कर जाती है तो हम 10 रुपे की देजी देख पाएंगे नहीं तो पैठीस तक का लेवल दिखाने के बाद नैच्टर गैस में फिर से गिरावट का लूप देखने मिल जाएगे बेस बैटल एलमी पे इस वक पॉजि देखने मिल जाएगा निकल पर ध्याम लेकिए कर 920 के ओपर होल्ड करता है तो हम 936 से लेकि 940 तक के लेवल देख पाएंगे ऐलिविनियम और लैड दोनों ही साइड़ वेटू नेगेटिव रहने की उमीद है धन्यवाद